दोस्तों, आप cricket में कैसे सफल हो सकते हो उसी के बारे में इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक वॉच करना, कुछ भी मिस मत करना, सब कुछ इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटा सा लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। Cricket में देखो करोड़ों बच्चे खेलते हैं इसी सपने के साथ में कि वो टीम इंडिया का एक दिन हिस्सा बनेंगे, पर उसमें से सिर्फ 11 लोग ही वहाँ पर खेलते हैं। तो ये बहुत ही टफ कंपटीशन है, इसको दर्शाता है इंडिया के अंदर। तो क्या सच में cricket में अपना कैरियर बनाने की सोचना एक सही दिशा है या नहीं? तो मैं आपको बता दूं कि cricket में देखो, अगर आप वहां तक नहीं भी पहुंचते, इंटरनेशनल लेवल तक, आप डोमेस्टिक तक ही पहुंच जाते हो तो आपको कभी भी पैसों की ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी। क्योंकि अगर हम cricket को हम दूसरे स्पोर्ट से कंपेयर करें इन इंडिया, तो इसकी हालत बहुत अच्छी है। यानी कि अगर बहुत सारे ऐसे हमारे सुनने में आता है कि ओलंपिक इनके अंदर जिन्होंने गोल्ड मेडल भी जीता है, सिल्वर मेडल भी जीता है, तो उनको भी आगे जाके मतलब पैसों की दिक्कत हो जाती है, फाइनेंशियल इशू। तो बट यहाँ पर cricket के अंदर आपको बहुत ही ज़्यादा रेयर चांसेस है कि आपने कभी डिस्ट्रिक्ट या रणजी खेल लिया, उसके बाद में आपको cricket की दिक्कत होगी, क्योंकि आपका एक अच्छा खासा बेस बन जाएगा और आपको इतना पैसा तो बीसीसीआई दे ही देगा कि आपका आगे का कैरियर अच्छे से बीत जाए। तो हम बात करने वाले हैं cricket में अगर आपने कैरियर बनाने की सोची है तो उसमें सेफ कैरियर कैसे बनाओगे, सफल कैसे होगे। सफल होने के लिए cricket में आपको अगर स्टेट लेवल तक खेल लेते हो, अब देखो स्टेट लेवल में अंडर 19 की नहीं बात कर रहा, ना ही अंडर 16 की कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ सीनियर टीम की, जो कि रणजी के अंदर मैचेस खेलती है, दिलीप के अंदर खेलती है, टूर करती है इधर उधर दूसरे स्टेट्स का। उसके अंदर अगर आपको खेलने का मौका मिल जाता है, वहाँ तक भी अगर आप पहुँच जाते हो तो आपकी जो सैलरी है वो अच्छी खासी पहुँच जाती है। करीब यहाँ पर आपकी सैलरी साठ हज़ार रुपये तक पहुंच जाती है। जी हाँ दोस्तों, साठ हज़ार रुपये जो कि बीसीसीआई ने अभी भी ऐलान भी किया है कि साठ हज़ार रुपये पर मैच का दे रही है वो अब बीसीसीआई। तो ये तो और भी अच्छी बात है, पहले कम पैसे मिलते थे बट अब और भी ज़्यादा बढ़ा दिए गए हैं। दूसरा जो तरीका है जिससे आप अपने cricket के अंदर सेफ कैरियर बना सकते हो वो है आप किसी गवर्नमेंट जॉब या फिर स्पोर्ट्स कोटे से खेलते हुए cricket में कैरियर बनाओ। जैसे कि आपने रेलवे के कोटे के अंदर में फॉर्म भर दिया, वहाँ के ट्रायल्स दिए, उसके बाद में आपने रेलवे की जॉब भी ले ली, साथ में आप cricket खेल रहे हो, तो रेलवे या फिर आप सर्विसेज की टीम से खेल सकते हो। यानी कि आपने इंडियन आर्मी में आपकी जॉब लग गई या फिर इंडियन नेवी की जॉब लग गई, उसको जॉब के साथ में आप cricket खेल रहे हो तो वो भी अलाउड होता है। यानी कि आप इन दोनों कैरियर में, जैसे कि रेलवे और सर्विसेज यानी कि नेवी, आर्मी, एयरफोर्स, इन तीनों में अगर आप जॉब करते हुए cricket खेलते हो तो भी आपको फ़ायदा होता है। तो दोस्तों, अगर आपको cricket में सेफ कैरियर बनाना है तो आप जॉब्स की तरफ भी प्रेफर कर सकते हो, जो कि रेलवेज़ की है वो भी गवर्नमेंट जॉब है और आर्मी और सर्विसेज की है वो भी गवर्नमेंट जॉब है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताना। ऐसी ही वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना।